हमारी चैनल हिंदुस्तान के अर में आपका श्वागत है आज के इस वीडियो में हम ये कोशन को सॉल्व करेंगे आईए देखते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं तो यहां पे दिया हुआ है 217X प्लस 131Y और 913 इसको हम equation 1 मान लेते हैं और फिर यहां पे 131X प्लस 217Y और 827 को क्या मान लेते हैं दूसरे हम equation 2 मान लेते हैं अब हमने परहा है कि किसी भी इस तरह के question को शॉल्व करने के लिए इश्कूल में परहा है कि एक X X और Y Y को क्या करते हैं सेम करते हैं या तो X S को सेम कर लेते हैं या तो Y Y को सेम कर लेते हैं इसके संख्या इसमें गुना करके इसके संख्या इसमें गुना करके लेकिन यहां पे यह अंक जो है कितना लंबा है 217X गुना करने में कितना टाइम जाएगा तो इसको हम लोग ऐस तरह से जब भी किसी परती होगी ता परिच्छा में है तो क्या हम लोग ट्रिक लगाने की कोशिश करते हैं ट्रिक लगाके क्या करते हैं कोशन को सॉल्फ करने की कोशिश करते हैं कि maximum किसी भी परती होगी ता परिछा में एक कोशन को solve करने के लिए एक मिनट से कम ही समय रहेगी जादा से जादा एक मिनट समय रहता है तो आईए इसको हम लोग solve करके देखते हैं तो हम लोग क्या करेंगे पहले equation 1 और 2 को क्या करेंगे पहले जोड लेते हैं तो 217 x plus 131 y जोडते हैं तो क्या होता है बाय को बाय साइड और दाय को दाय साइड जोडते हैं तो 131 plus y और फिर यहाँ पर 131 x plus 217 y और equation 2 करते हैं तो बाय में क्या है 917 plus 827 अब इसको हम लोग जोडते हैं आएगा यहाँ पर इसको और इसको x वाले को एक साथ जोड़ेंगे तो 7 और 1 8 3 1 4 2 1 3 348 x plus फिर यहाँ पर हम इसको जोड़ेंगे तो उतना ही आएगा 348 y तो 7 1 8 3 1 4 3 348 y और यहाँ पर इसको हम जोडते हैं तो 7 3 10 हाथ में बचेगा 1 2 1 3 4 9 8 7 7 1 4 अब हम क्या करते हैं 348 को क्या करेंगे हम common ले लेंगे और x plus y लिख देंगे और 171 चालिश यहाँ पर इसको हम क्या करेंगे 348 को इसमें भाग देंगे तो 348 को देखते हैं घुंणा करने पर कितना 1740 आता है तो हम क्या करते हैं यहाँ पर 0 है तो हम देखेंगे 8 के किस टेबुस में 0 आता है तो हम 5 में देखते हैं, 8 पचछी क्या होता है? 40 होता है, तो 8 को हम गुना करते हैं 5 से 8 पचछी क्या हो गया? 40, हाँ बचछी गया? 5, 5, 20, 7, 4, 24, हाँ में बचछी गया? 3, मान ये